दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में।
में
दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं।
हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
आज की सबसे पहली खबर, सीएचओ की 4050 वैकेंसी के लिए अब 20 मार्च तक होगा आवेदन, उम्र और कटऑफ डेट भी बदला गया। जी हाँ, राज्य में स्टेट हेल्थ सोसाइटी ने सामुदायिक स्वास्थ्य ऑफिसर के पदों पर बम्पर भर्ती निकाली है। इस रिक्रूटमेंट ड्राइव के जरिए कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के कुल 4050 पदों को भरा जाएगा। बहाली के लिए राज्य स्वास्थ्य समिति ने आवेदन की तिथि बढ़ा दी है। बता दें अब 20 मार्च तक ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा, जहां पहले अंतिम तिथि 3 मार्च तक ही थी। साथ ही आपको बता दें कि बीएसएससी नर्सिंग जीएनएम कोर्स के इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। उम्र कटऑफ डेट भी बदला गया है। साथ ही राज्य स्वास्थ्य समिति ने इस पद के लिए उम्र कटऑफ डेट तथा शैक्षणिक योग्यता कटऑफ डेट भी बदल दिया है। उम्र और शैक्षणिक योग्यता की गणना अब 1 फरवरी 2022 से की जाएगी, पहले यह 1 जनवरी 2022 से थी। अगली बड़ी खबर, राज्य में 5 दिनों तक शुष्क रहेगा मौसम, पटना का तापमान 30.6 डिग्री पर पहुंचा। जी हाँ, बिहार में मौसम के तेवर हर दिन बदल रहे हैं। दिन में ठंड का एहसास खत्म हो गया है। मौसम विज्ञान विभाग पटना की माने तो पूरे प्रदेश में पछुआ हवा का प्रभाव निरंतर बना हुआ है। इसके प्रभाव से प्रदेश में अगले 5 दिनों तक मौसम शुष्क बने होने के साथ आकाश साफ रहेगा। 3 दिनों के बाद तापमान में आंशिक वृद्धि का पूर्वानुमान है। मौसम विभाग पटना की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक राज्य में 3 दिनों के बाद तापमान में आंशिक वृद्धि हो सकती है। अगली बड़ी खबर, मार्च के तीसरे हफ्ते में 34 से 35 डिग्री सेल्सियस होगा बिहार का अधिकतम तापमान। जी हां, मौसम का तेवर हर दिन बदल रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार पूरे प्रदेश में पछुआ हवा का प्रभाव निरंतर बना हुआ है। इसके प्रभाव से प्रदेश में अगले 5 दिनों तक मौसम शुष्क बने होने के साथ आकाश साफ रहेगा। मौसम वैज्ञानिक ने बताया कि मार्च के तीसरे सप्ताह में प्रदेश का अधिकतम तापमान 34 से 35 डिग्री सेल्सियस रहने का पूर्वानुमान है। आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में पटना का अधिकतम तापमान सामान्य से 1 डिग्री ज्यादा यानी कि 30.5 तो न्यूनतम तापमान 2 ज्यादा 15.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं 12.4 डिग्री सेल्सियस के साथ औरंगाबाद सबसे ठंडा शहर रहा, जबकि 32.6 डिग्री के साथ बांका सबसे गर्म रहा। बड़ी खबर, बिहार में शनिवार को गाड़ी चलाए तो रहे विशेष सावधान, परिवहन विभाग और पुलिस ने कर दिया है इंतजाम। बिहार में सड़कों की हालत बेहतर होने के साथ वाहनों की तादाद लगातार बढ़ने के साथ ही दुर्घटनाओं और इनमें होने वाले मौत का आंकड़ा भी बढ़ रहा है। रोड पर चलते वक्त लोग ट्रैफिक नियमों का पालन करें, इसके लिए सरकार ने पिछले वर्षों जुर्माने की रकम कई गुना बढ़ा दी है। बावजूद लोग गलती करने से बाज नहीं आते हैं, यह जानते हुए भी इससे खतरा उनके खुद की जिंदगी को ही है। ऐसे लोगों को काबू करने के लिए बिहार सरकार कई तरह के काम कर रही है। खासकर शनिवार को ऐसे लोगों के खिलाफ अभियान चलाया जाता है। राज्य में हर शनिवार सभी शहरों में विशेष जांच अभियान चलाया जा रहा है। आपको बता दें कि राज्य के सभी जिलों में हर शनिवार को हेलमेट, सीट बेल्ट के साथ रेस ड्राइविंग व व्यावसायिक वाहनों में स्पीड गवर्नर की उपलब्धता की जांच के लिए विशेष अभियान चलाया जा रहा है।
अगली बड़ी खबर, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस यानी कि आज राजगीर जू सफारी सहित पार्कों में निःशुल्क प्रवेश। जी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस यानी 8 मार्च पर पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के पार्क, उद्यान आदि में महिलाओं को निःशुल्क प्रवेश की छूट दी गई है। सोमवार को जारी विभागीय आदेश के अनुसार Rajgir zoo safari, Rajgir nature safari, Sanjay Gandhi जैविक उद्यान सहित पार्कों में निःशुल्क प्रवेश दिया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार के 9 लाख किसानों को एक गलती के कारण हुआ बड़ा नुकसान, ज़मीन की रसीद कटाना है ज़रूरी। जी बिहार के 9 लाख किसानों को अपने एक गलती के कारण नुकसान उठाना पड़ रहा है। इसकी जानकारी खुद राज्य के कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने दी है। उन्होंने किसानों को इस नुकसान से बचने का तरीका भी बताया है। विधान परिषद में रामचंद्र पूर्व के अल्पसूचित प्रश्न का जवाब देते हुए कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने कहा कि कृषि इनपुट अनुदान का लाभ लेने के लिए किसानों को आदतन रसीद दिखानी होती है। इस बार 9 लाख किसानों के आवेदन सिर्फ़ इसलिए रद्द हुए हैं क्योंकि उन्होंने पुरानी रसीद दिखाई है, जबकि लाभ सिर्फ़ आदतन तीन वर्षों की रसीद देने वालों को ही मिलता है। अगली बड़ी खबर, बहत्तर घंटे का ट्रायल रन पूरा। बिहार को इसी महीने नवीन नगर से मिलने लगेगी पाँच सौ उनसठ मेगावाट बिजली। जी औरंगाबाद में नवीन नगर बिजली घर की तीसरी यूनिट उत्पादन के लिए तैयार हो गई है। बीती रात साढ़े बारह बजे से नवीन नगर यूनिट के लगातार बहत्तर घंटे के ट्रायल रन को पूरा कर लिया गया है। अब इस बिजली घर को इसी महीने से व्यावसायिक उत्पादन करने की मंजूरी मिल जाएगी। छह सौ साठ मेगावाट के इस तीसरी यूनिट से बिहार को पाँच सौ उनसठ मेगावाट बिजली मिलेगी। अब जबकि नवीन नगर को तीनों यूनिट चालू हो गई है, इस कारण बिहार को ग्यारह सौ बाईस मेगावाट के बदले सोलह सौ अस्सी मेगावाट बिजली यहाँ से मिलेगी। बड़ी खबर, बिहार के निन्यानवे पुलिस थाना लापता, विधानसभा में उठा मामला। बीजेपी विधायक पवन जायसवाल ने सरकार से खोजने की लगाई गुहार। जी बिहार के निन्यानवे थाना और ओपी गायब हो गए हैं। इस बात की गूंज सोमवार को बिहार विधानसभा में भी सुनने को मिली है। यह सवाल विपक्ष के विधायक ने नहीं, बल्कि सत्तारूढ़ दल बीजेपी के विधायक ने उठाया है। बीजेपी विधायक पवन जायसवाल ने कहा कि मेरा सवाल आज भले ही नहीं आया, लेकिन ऑनलाइन जवाब आया है। इसमें सरकार ने लापता थाने की जांच करने की बात मानी है। अगर सरकार जल्द उन थानों को नहीं खोजेगी तो फिर सदन में सवाल उठाएँगे। बिहार के लापता निन्यानवे थानों को खोजने के लिए जायसवाल ने विधानसभा में सवाल उठाया। उन्होंने गृह विभाग से सवाल पूछते हुए कहा कि बिहार के बासठ थाने और सत्ताईस ओपी का नोटिफिकेशन पुलिस मुख्यालय को नहीं मिल रहा है। वही थाने में सीसीटीवी कैमरा लगाने वाली कंपनी टीएससीएल को भी उक्त थाना ओपी नहीं मिल रहा है। इसमें पूर्वी चंपारण ज़िले के गाड़िया बाज़ार, जमुनिया, गितवा, नवाम, रामपुर, खजुरिया, नारायण चौक, लखोर सहित राजधानी पटना ज़िले के इमामगंज, मुसल्लहपुर, चित्रगुप्त नगर सहित निन्यानवे ओपी और थाना लापता सूची में शामिल है। इसे खोजने में राज्य पुलिस मुख्यालय असफल है।
बड़ी खबर, चुनाव खत्म होने के साथ ही अब बढ़ेगा महँगाई का बोझ। पेट्रोल, डीजल के साथ खाद्य तेल, मसाले, चाय, दवाई सब होंगी महँगी। जब उत्तर प्रदेश में कल अंतिम चरण का मतदान हुआ, चार राज्यों में पहले ही चुनाव खत्म हो चुके हैं। अब आशंका ज़ाहिर की जा रही है कि आने वाले दिनों में घरेलू बाज़ार में पेट्रोल, डीजल समेत तमाम पेट्रोलियम उत्पादन महँगे होंगे। यह ज़रूरी सामान की कीमत में बढ़ोतरी करने का भी काम करेंगे। इससे आम लोगों पर घर के बजट का बोझ बढ़ना तय है। पिछले चार महीने से पेट्रोल और डीजल की कीमत स्थिर है। हाल ही में जारी रिपोर्ट की माने तो पाँच राज्यों में जारी विधानसभा चुनावों के बाद दिवाली के बाद से स्थिर पेट्रोल और डीजल के दाम में तेज बढ़ोतरी की जा सकती है। इनमें पंद्रह से बाईस रुपए तक की वृद्धि की संभावना व्यक्त की जा रही है। इससे जहाँ एक ओर सफ़र करना महँगा हो जाएगा, दूसरी ओर माल और ढुलाई का खर्च भी बढ़ेगा, जिसका सीधा असर रोज़मर्रा की चीज़ों पर पड़ेगा। इसके अलावा खाद्य वस्तुओं के महँगे होने के आसार भी है। जीएसटी काउंसिल की अगली बैठक मार्च अंत या अप्रैल की शुरुआत में हो सकती है। जीएसटी काउंसिल आगामी सैतालीसवीं बैठक में माल एवं सेवा कर को पाँच प्रतिशत से बढ़ाकर आठ प्रतिशत करने पर विचार कर सकती है। बड़ी खबर, बिहार के एनएच उन्नीस पर बनेगा 24 लेन का टोल प्लाजा, जाम लगने पर कोई टैक्स नहीं। जी हाँ, बिहार के कैमूर ज़िले से होकर गुजरने वाले एनएच उन्नीस पर 24 लेन के टोल टैक्स की सुविधा होगी। बहुत जल्द ही लोगों को राष्ट्रीय राजमार्ग उन्नीस पर लगने वाले जाम से छुटकारा मिलेगा। अब इससे होकर आने जाने वालों को दिक्कत नहीं होगी। इसको लेकर तैयारियाँ शुरू हो गई है। फास्टैग इससे पहले संपूर्ण लागू किया गया है, लेकिन इसके बाद भी जाम से छुटकारा नहीं मिल सका है। आपको बता दें कि सरकार ने यह फैसला लिया है कि यहाँ छह लेन वाली सड़क के लिए टोल प्लाजा पर 24 बूथ बनाए जाएँगे। 100 मीटर या उससे अधिक जाम है तो जाम में फंसे 100 मीटर तक वाहनों को फ्री में जाने दिया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार के इस ज़िले में सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में होगी ज़मीन की खरीद बिक्री। अब एलईडी स्क्रीन पर देखेगी रजिस्ट्री की हर प्रक्रिया। यह दरभंगा जिला निबंधन कार्यालय को हाईटेक किया जा रहा है। रजिस्ट्री प्रक्रिया को पारदर्शी बनाने के लिए अब कैमरे की निगरानी में इकरार होगा। हर गतिविधि सीसीटीवी कैमरे में कैद होगी। ऑडियो फुटेज के साथ आवाज़ भी रिकॉर्ड होगा। ज़मीन रजिस्ट्री की हर प्रक्रिया कार्यालय परिसर में लगे कैमरे से जुड़े एलईडी स्क्रीन पर दिखेगी। इसके दो एलईडी स्क्रीन सब रजिस्टर प्रकोष्ठ में लगाया गया है। तकनीकी सिस्टम से जुड़े विभागीय अधिकारियों का कहना है कि नए वित्तीय वर्ष यानी एक अप्रैल से मॉनिटरिंग सैटेलाइट तरीके से चालू हो जाने की संभावना है। अगली बड़ी खबर, सरकारी स्कूलों में फिर से शुरू होगा मिड डे मील। अब सभी स्कूलों में होगा फ़र्स्ट एड बॉक्स। जहाँ मिड डे मील योजना फिर से सरकारी स्कूलों में शुरू होगी। पटना डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने जिला कार्यक्रम पदाधिकारी एमडीएम को प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी एवं प्रखंड साधन देवी के माध्यम से गोदाम में उपलब्ध खाद्यान्न को उठाव कर स्कूलों को उपलब्ध कराने तथा एमडीएम को चालू कराने का निर्देश दिया है। इसके अलावा आपको बता दें कि प्रत्येक स्कूल के लिए पंद्रह सौ रुपये का फ़र्स्ट एड बॉक्स खरीदा जाना है।
बड़ी खबर, बिहार विधानसभा में मंदिर, मस्जिद व शमशान की घेराबंदी को लेकर भिड़ी आरजेडी व बीजेपी, जेडीयू ने साधी चुप्पी। जहां बिहार विधानसभा में सोमवार को मंदिर, मस्जिद व शमशान की घेराबंदी को लेकर आरजेडी और बीजेपी विधायकों ने जमकर हंगामा किया। बीजेपी विधायक मंदिर और शमशान की घेराबंदी की मांग कर रहे थे, लेकिन सहयोगी दल जेडीयू के विधायकों ने इस मुद्दे पर अपने बड़े भाई का साथ नहीं दिया। आरजेडी विधायक शमीम अहमद ने सवाल उठाते हुए कहा कि विधायक फंड से कब्रिस्तान की घेराबंदी की इजाजत दे। कई विपक्षी विधायकों ने इसका समर्थन भी किया। इसके बाद बीजेपी विधायकों ने सदन में खड़े होकर मंदिर और शमशान की घेराबंदी की मांग उठा दी। आरजेडी और बीजेपी विधायक सदन में खड़े होकर मंदिर, कब्रिस्तान और शमशान की घेराबंदी की मांग करने लगे। वहीं प्रभारी मंत्री विजेंद्र यादव ने कहा कि कब्रिस्तान घेराबंदी को लेकर डीएम की अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई है। विधायक फंड में चयनित कब्रिस्तान की घेराबंदी करा सकते हैं, सूची से बाहर के कब्रिस्तान की घेराबंदी नहीं करा सकते हैं। बीजेपी विधायकों ने शमशान की घेराबंदी की मांग की। सदन में हो रहे हंगामे को देखते हुए स्पीकर विजय सिन्हा ने नियमन दिया कि सरकार विधायक फंड से शमशान, कब्रिस्तान व मंदिरों की घेराबंदी करने पर विचार करेगी और चलते सत्र में इसका जवाब देगी। अगली बड़ी खबर, तेजस्वी के बाद मुकेश सहनी पहुंचे पटना मछली मार्केट, कहा तोड़ा जाएगा तो यही बनेगा बाजार, चिंता मत करिए। जहां राजधानी पटना के हड़ताली मोड़ स्थित धोबी घाट के साथ साथ मछली मार्केट को बिहार सरकार के द्वारा तोड़ा जा रहा है। मछली मार्केट के लोग और धोबी समाज के लोग की मांग है कि इससे हम लोगों की रोजी रोटी चलती है और इसे तोड़ा ना जाए। इसी को लेकर रविवार को तेजस्वी यादव ने मछली मार्केट के लोगों से मुलाकात की थी। इसी क्रम में कल वीआईपी सुप्रीमो और बिहार सरकार में मंत्री मुकेश सहनी पटना के हड़ताली मोड़ स्थित मछली मार्केट पहुंचे। मछली मार्केट पहुंचकर मुकेश सहनी ने स्थानीय लोगों से उनकी समस्या सुनी और उसे दूर करने का भरोसा दिलाया। इस दौरान मुकेश सहनी के साथ सेल्फी लेने की होड़ मच गई। मुकेश सहनी ने कहा कि विकास कार्यों की वजह से अगर कोई अड़चन आता है तो उसे तोड़ा ही जाएगा, लेकिन सरकार को वैकल्पिक व्यवस्था तो करनी ही चाहिए। उन्होंने कहा कि सरकार का धर्म है कि गरीब लोगों के लिए व्यवस्था करके देना चाहिए। और अंत की बड़ी खबर, पांच राज्यों के एग्जिट पोल, यूपी में मोदी योगी की जोड़ी फिर से हिट होने का अनुमान, पंजाब में आप और उत्तराखंड में कांग्रेस सरकार। जहां पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के एग्जिट पोल के नतीजे आ चुके हैं। सबसे पहले बात करें उत्तर प्रदेश की, जहां योगी और मोदी की जोड़ी फिर से हिट होती नजर आ रही है। पंजाब की बात करें तो यह एग्जिट पोल के नतीजे दिखा रहे हैं कि आम आदमी पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिल सकता है। इसके अलावा उत्तराखंड में कांग्रेस को बहुमत मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। आज के लिए आपका सवाल बताए कि उत्तर प्रदेश में किस किस सरकार बनेगी, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।